नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Easy Naukri यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे खेल पुरस्कार 2023। Very very important video, complete video, video को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, जनवरी 2023 में संपन्न ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 का पुरुष एकल का खिताब किसने जीत लिया है? तो दोस्तों ये जो जीत लिया है ये novak djokovic ने जीत लिया है, जो कि सर्बिया के मशहूर खिलाड़ी हैं दोस्तों। इनका नाम है novak djokovic. और दोस्तों किन्हें हराकर इन्होंने ऑस्ट्रेलिया ओपन का पुरुष एकल जीता वर्ष 2023 का? तो दोस्तों ये हैं स्टीफानो सित्सिपास, जो कि ग्रीस के प्लेयर हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। और इसे हराकर novak djokovic ने, जो कि सर्बिया के प्लेयर हैं, उन्होंने ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 का पुरुष एकल खिताब जीत लिया। ये आपको ध्यान में रखना है। Double star triple star question है, हमेशा ये आपको वर्ष 2023 की परीक्षा में मिलेगा ही मिलेगा, पूछा जाएगा आपसे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। बात करूं दोस्तों जो ऑस्ट्रेलिया ओपन था उसका महिला एकल का खिताब किसने जीत लिया है जनवरी 2023 में? तो दोस्तों ये जीत लिया आर्यना सबलेंका ने। किसने जीत लिया है? आर्यना सबलेंका ने। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। ये कहाँ की खिलाड़ी हैं? ये बेलारूस की खिलाड़ी हैं दोस्तों, और इन्होंने ऑस्ट्रेलिया ओपन का महिला एकल का खिताब जीत लिया है। अगर मैं बात करूं किसे हराकर जीता है, तो इन्होंने जो डिफीट किया ये एलिना रायबिकीना, आप देख सकते हैं सी ऑप्शन एलिना रायबिकीना, जो कि कजाकिस्तान की प्लेयर हैं, इन्हें हराकर ये खिताब अपने नाम किया आर्यना सबलेंका ने। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। और ये आपको एक चीज़ और याद रखनी है, आर्या सबलेंका का ये पहला ऑस्ट्रेलिया ओपन सिंगल टाइटल है। तो दोस्तों फोकस इस क्वेश्चन पे ज़्यादा कीजिएगा, क्योंकि पहली बार इन्होंने जीता है ऑस्ट्रेलिया ओपन अपने कैरियर में, ये आपको ध्यान में रखना है, इसलिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जनवरी 2023 में एडिलेड इंटरनेशनल में पुरुष एकल का खिताब किसने जीत लिया? तो दोस्तों जैसे ही अभी ऑस्ट्रेलिया ओपन में पुरुष एकल का खिताब novak जोको जोकोविच ने जीता है, ऐसे ही एडिलेड इंटरनेशनल में भी पुरुष एकल किसने जीत लिया था? novak djokovic ने। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। novak djokovic जो कि सर्बिया के खिलाड़ी हैं, उन्होंने एडिलेड इंटरनेशनल में ये खिताब जो पुरुष एकल का खिताब है वो जीत लिया। किसे हराकर? सेबेस्टियन कोडा को, जो कि यूएसए के प्लेयर हैं, उन्हें हराकर। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, जनवरी 2023 में स्पेनिश सुपर कप फाइनल 2023 का खिताब किसने जीत लिया? तो दोस्तों हाल ही में स्पेनिश सुपर कप फाइनल जो कि फुटबॉल का गेम है दोस्तों, वो किसने जीत लिया है? ये जीत लिया है दोस्तों बार्सिलोना टीम ने। ये आपको ध्यान में रखना, किसे हराकर? रियल मैड्रिड की टीम को हराकर ये अपना खिताब नाम किया स्पेनिश सुपर कप फाइनल 2023 का। ये आपको ध्यान में रखना है। और दोस्तों सऊदी अरेबिया के रियाद में किंग फहद इंटरनेशनल स्टेडियम में ये फाइनल खेला गया इसका स्पेनिश सुपर कप का। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
जनवरी 2023 में इंडिया ओपन बैडमिंटन 2023 में महिला एकल व पुरुष एकल का खिताब किसने जीत लिया? तो दोस्तों हाल ही में योनेक्स का इंडिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट हुआ था जो कि नई दिल्ली में आयोजित हुआ था। इसमें अगर मैं बात करूं पुरुषों की कैटेगरी में तो पुरुष एकल खिताब जीत लिया था कुनलावुट वितिरसान ने, जो कि दोस्तों कहाँ के प्लेयर हैं? थाईलैंड के प्लेयर हैं, आप देख सकते हैं दोस्तों। अगर मैं बात करूं महिला एकल की तो दोस्तों एन सियांग इनका नाम है दोस्तों और ये साउथ कोरिया की हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं फोटो में इन्होंने पुरुष और महिला एकल में खिताब जीत लिया दोस्तों। योनेक्स का इंडिया ओपन बैडमिंटन हुआ था दोस्तों नई दिल्ली में, ये आपको ध्यान में रखना है। पुरुष एकल का खिताब जीता थाईलैंड के कुनलावुट विटिस्तान ने और महिला एकल का खिताब जीता साउथ कोरिया की एन सी यंग ने, ये आपको ध्यान में रखना है। नई दिल्ली में ये प्रतियोगिता आयोजित हुई थी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। जनवरी 2023 में national sport club of India snooker open crown 2023 का खिताब किसने जीत लिया है? तो दोस्तों ये जो जीत लिया है ये लक्ष्मण रावत ने जीत लिया है, ये आपको ध्यान में रखना है। आप फोटो देख सकते हैं, जो बड़ी ट्रॉफी है लक्ष्मण रावत के पास है और जो छोटी ट्रॉफी है दोस्तों वो आदित्य मेहता के पास है, क्योंकि दोस्तों ये इनके कंपेट्रियट थे। और लक्ष्मण रावत ने किस बोर्ड से खेलते हैं? पेट्रोलियम स्पोर्ट प्रमोशन बोर्ड से ही खेलते हैं और अपने कंपेट्रियट साथी, अपने ही साथी को आदित्य मेहता को ही दोस्तों हराकर लक्ष्मण रावत ने दोस्तों national sport club of India snooker open crown 2023 का खिताब जीता है। ये आपको ध्यान में रखना है, पूछा जा सकता है आपसे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जनवरी 2023 में निम्न में से किसने बैंकॉक ओपन टेनिस खिताब 2023 जीता? तो दोस्तों ये जीत लिया है यूकी बाबरी और साकेत माइनेनी। इसका जो सही आंसर है ए और बी दोनों है, यानी कि यूकी भाबरी और साकेत माइनेनी दोनों ने दोस्तों बैंकॉक ओपन चैलेंजर टाइटल 2023 का खिताब अपने नाम किया। ये आपको ध्यान में रखना दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जनवरी 2023 में मलेशिया ओपन सुपर थाउजेंड में पुरुष सिंगल का खिताब किसने जीता? तो दोस्तों हाल ही में मलेशिया ओपन सुपर थाउजेंड चैंपियनशिप आयोजित हुई थी, जिसमें जो पुरुषों के एकल में बात करूं विनर की तो दोस्तों वो थे विक्टर एक्सेलेंसन। क्या नाम है इनका? विक्टर एक्सेलसन। और दोस्तों ये खिलाड़ी हैं कहाँ के? डेनमार्क के। ये आपको ध्यान में रखना है। ये आप देख सकते हैं साइड में ये महिलाएं, इन्होंने भी महिला एकल का खिताब जीता। आगे स्लाइड में कवर करूंगा मैं दोस्तों। तो पुरुष एकल की बात करूं, ये जीत लिया विक्टर एक्सेलसन ने। ये आपको ध्यान में रखना है, डेनमार्क के खिलाड़ी हैं। और इन्होंने दोस्तों जापान के कोदई नरोका, आप देख सकते हैं डी ऑप्शन, कोदई नरोका को हराकर ये खिताब अपने नाम किया। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। किसने जीत लिया ये? विक्टर एक्सेलसन ने। और ये प्रतियोगिता हुई थी मलेशिया के कुआलालंपुर में। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
तो, तो दोस्तों बात करूं मलेशिया ओपन सुपर थाउजेंड में महिला एकल का खिताब किसने जीत लिया? तो दोस्तों ये जीत लिया, इनका नाम है अकाने यामागुची। अकाने यामागुची दोस्तों बेसिकली जापान की खिलाड़ी हैं और इन्होंने एनसी यंग जो कि दक्षिण कोरिया की खिलाड़ी हैं दोस्तों उन्हें हराकर मलेशिया कुआलालंपुर में इंडिया ओपन जो आपका मलेशिया ओपन सुपर थाउजेंड है उसका खिताब इन्होंने जीत लिया है। दोस्तों ये मिस्टेक हो गई है, ये है मलेशिया ओपन सुपर थाउजेंड, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। एनसी यंग को जो कि दक्षिण कोरिया की खिलाड़ी हैं दोस्तों और उन्हें हराकर दोस्तों अकाने यामागुची ने ये जापान जो कि जापान से बिलोंग करती हैं उन्होंने ये प्रतियोगिता के खिताब अपने नाम किया। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। ये मलेशिया ओपन सुपर थाउजेंड में महिला सिंगल का खिताब अकाने यामागुची को मिला। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जनवरी 2023 में आईसीसी अवार्ड 2022 की घोषणा की गई, जिसमें वर्ष के सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी हेतु प्रतिष्ठित रेचल हीहो फ्लिन ट्रॉफी किसने जीत ली? तो दोस्तों रेचल ही हीहो फ्लिन ट्रॉफी किसने जीत ली? ये जीत ली दोस्तों, इनका नाम है नटाली साइबर। क्या नाम है इनका? नताली स्कीवर इनका नाम है दोस्तों। इंग्लैंड की खिलाड़ी हैं और इन्हें दोस्तों सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी हेतु यानी कि जिन्होंने परफॉर्मेंस की थी जनवरी 2022 से दिसंबर 2022 तक और हाल ही में 25-26 जनवरी 2023 में इसकी घोषणा की गई, रिचेल हीहो फ्लिन ट्रॉफी दी गई नताली स्कीवर को। ये इंग्लैंड की प्लेयर हैं, ये आपको ध्यान में रखना दोस्तों। और आईसीसी की बात करूं, चेयरमैन है ग्रेग बार्कले जो कि न्यूजीलैंड से आते हैं और आईसीसी के सीईओ हैं जॉफ एल्ड्रिस जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं, यानी कि ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। जनवरी 2023 में जैसे कि मैंने बताया कि आईसीसी अवार्ड 2022 की घोषणा की गई थी, इसमें सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी पुरुष खिलाड़ी के रूप में किसे चुना गया था? दोस्तों ये चुना गया 360 को, यानी कि सूर्य कुमार यादव को ये चुना गया। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। ICC man T twenty international cricket of the year वर्ष 2022 का सूर्य कुमार यादव को चुना गया, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं, जनवरी 2023 में आईसीसी अवार्ड 2022 जैसे जैसे कि मैंने बताया आपको, इसमें सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी महिला खिलाड़ी के रूप में किसे चुना गया? तो दोस्तों पुरुष में सूर्य कुमार यादव को चुना गया और महिला में ताहिला मैग्राथ को चुना गया, जो कि कहाँ की खिलाड़ी हैं? ऑस्ट्रेलिया की। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। जनवरी 2023 में आईसीसी अवार्ड 2022 की घोषणा की गई, इसमें वर्ष के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी हेतु प्रतिष्ठित सर गारफील्ड सोबर ट्रॉफी के लिए किसे चुना गया? तो दोस्तों सर्वश्रेष्ठ पुरुषों में कौन खिलाड़ी रहे 2022 में? तो दोस्तों वो रहे बाबर आजम, इसलिए इन्हें सर गारफील्ड सोबर ट्रॉफी से सम्मानित किया गया। पाकिस्तान के कप्तान हैं, पाकिस्तान के लिए खेलते हैं बाबर आजम। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। जनवरी 2023 में आईसीसी अवार्ड 2022 की घोषणा की गई, इसमें वर्ष का सर्वश्रेष्ठ पुरुष टेस्ट खिलाड़ी किसे चुना गया? दोस्तों अगर मैं टेस्ट की बात करूं, सर्वश्रेष्ठ टेस्ट खिलाड़ी किसे चुना गया? तो दोस्तों वो चुना गया बेन स्टोक्स को। जाने माने ऑलराउंडर हैं दोस्तों बेन स्टोक्स, आप काफ़ी परिचित होंगे इनसे। ये इंग्लैंड के लिए खेलते हैं और ये इन्हें आईसीसी अवार्ड 2022 में वर्ष का सर्वश्रेष्ठ पुरुष टेस्ट खिलाड़ी घोषित किया गया। इनका नाम है बेन स्टोक्स, इंग्लैंड से आते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जनवरी 2023 में दोस्तों कुछ अन्य अवार्ड मिले थे आईसीसी अवार्ड 2022 के, कौन कौन से हैं देख लेते हैं दोस्तों। तो वर्ष के सर्वश्रेष्ठ उभरते हुए खिलाड़ी यानी कि इमर्जिंग पुरुषों में कौन रहे थे? वो रहे थे मार्को जॉनसेन, जो कि साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी हैं दोस्तों। अगर मैं बात करूं महिला की, इमर्जिंग महिला कौन सी रही थी, इमर्जिंग प्लेयर्स कौन सी रही थी महिलाओं में, तो दोस्तों वो रही थी भारत की रेणुका सिंह। ये आपको ध्यान में रखना दोस्तों। बात करूं स्पिरिट ऑफ क्रिकेट अवार्ड किसे दिया गया? ये दिया गया नेपाल के आसिफ शेख को, ये आपको ध्यान में रखना है। और वर्ष के सर्वश्रेष्ठ एम्पायर कौन चुने गए? तो दोस्तों वो चुने गए इंग्लैंड के रिचर्ड इलिंगवर्थ, ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। जनवरी 2023 में किसने 23वीं नेशनल स्केच चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता? तो दोस्तों स्केच चैंपियनशिप एक तरह की टाई कमांडो टाइप की होती है दोस्तों चैंपियनशिप, जो जीत लिया दोस्तों फलक मुमताज ने। महज 11 साल की उम्र में दोस्तों इन्होंने नेशनल स्केच चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल का खिताब हासिल किया। ये आपको ध्यान में रखना है। क्या नाम है इनका? फलक मुमताज। और बेसिकली ये प्रतियोगिता आयोजित हुई थी जम्मू में, ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। जनवरी 2023 में जैसे कि मैंने बता चुका हूं, सानिया मिर्जा ने किस खेल से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो दोस्तों हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ओपन आयोजित हुआ था, इसमें ये हार गई थी। और दोस्तों इन्होंने घोषणा पहले ही कर दी थी, इनकी उम्र महज अभी 36 साल है और इन्होंने अपना रिटायरमेंट कहा है कि मैं रिटायरमेंट जल्दी लूँगी। तो दोस्तों ये टेनिस से बिलोंग करती हैं, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। क्या नाम है इनका? सानिया मिर्जा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। जनवरी 2023 में विश्व ब्लिट्ज शतरंज चैंपियनशिप में रजत पदक किसने जीत लिया है? तो दोस्तों वर्ल्ड ब्लिट्ज चेस चैंपियनशिप आयोजित हुई थी अली 2023 में दोस्तों, और इसमें जो रजत पदक है दोस्तों वो जीत लिया है कोनेरू हम्पी ने। ये आपको ध्यान में रखना है। आप देख सकते हैं फोटो में कोनेरू हम्पी इनका नाम है दोस्तों। इन्होंने दोस्तों किसे हराकर, यानी कि जोंगी तान जो कि चाइना की खिलाड़ी हैं, इनको हराकर चेस में सिल्वर पदक जीता और जोंगी तान ने जीता दोस्तों ब्रॉन्ज पदक। ये आपको ध्यान में रखना है। गोल्ड मेडल की बात करूं तो इसी प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल का खिताब जीता कजाकिस्तान की बिबिसारा बाला बेया ने, ये आपको ध्यान में रखना है। और कजाकिस्तान के अल्माटी में ये प्रतियोगिता संपन्न हुई थी, यानी कि इंडिया की कोनेरू हम्पी ने इसमें जीता दोस्तों सिल्वर पदक, यानी कि रजत पदक कोनेरू हम्पी ने इसमें जीत लिया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जनवरी 2023 में किस किसने बर्मिंघम में under 15 British junior open squash tournament का खिताब जीत लिया? तो दोस्तों हाल ही में ब्रिटिश जूनियर ओपन टूर्नामेंट हुई था, इसमें जो कैटेगरी थी गर्ल्स अंडर 15 स्क्वैश टाइटल की, तो दोस्तों इसका खिताब किसने जीत लिया? इंडिया की अनाहत सिंह ने जीत लिया। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। आप देख सकते हैं फोटो में अनाहत सिंह ने ये जीत लिया है दोस्तों, और ये बेसिकली यूके के बर्मिंघम में ये प्रतियोगिता आयोजित हुई थी।
अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। जनवरी 2022 में, सॉरी जनवरी 2023 में रणजी ट्रॉफी में अपने पहले ही ओवर में किसने हैट्रिक ली? तो दोस्तों जनवरी 2022 इसे करेक्ट कर लीजिएगा, ये जनवरी 2023 का है दोस्तों। हाल ही में रणजी ट्रॉफी आयोजित हुई जिसमें अपने पहले ही ओवर में हैट्रिक किसने ले ली? तो दोस्तों ये ले ली जयदेव उनादकट ने, जो कि सौराष्ट्र टीम से खेलते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। और बेसिकली किसके खिलाफ ली थी इन्होंने? सौराष्ट्र टीम ने दिल्ली टीम के खिलाफ, यानी कि जयदेव उनादकट बॉलिंग कर रहे थे दोस्तों किसके खिलाफ? दिल्ली के खिलाफ, और उन्होंने अपने पहले ही ओवर में दोस्तों तीन विकेट झटके। इनका नाम है जयदेव उनादकट, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। और रणजी ट्रॉफी में उन्होंने पहले ही ओवर में अपनी हैट्रिक ली। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत के उनासी में शतरंज ग्रैंड मास्टर यानी कि सेवेंटी नाइनवे या सेवेंटी नाइन्थ जो शतरंज ग्रैंड मास्टर हैं कौन बन गए हैं? तो दोस्तों ये बन गए एम प्रनेश। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, एम प्रनेश जो कि सोलह साल के हैं, तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं दोस्तों, और ये भारत के उनासी में शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। और हाल ही में इन्होंने रिल्टन कप खिताब जीता और उसी के साथ ये उनासी में शतरंज ग्रैंड मास्टर इंडिया के बन गए। इससे पहले जो अठहत्तर में ग्रैंड मास्टर थे दोस्तों वो थे पश्चिम बंगाल के कौस्तभ चटर्जी, ये ये भी आपको ध्यान में रखना दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जनवरी 2023 में खेलो इंडिया यूथ गेम 2022 पुरुष अंडर 18 का खिताब किसने जीत लिया? तो दोस्तों हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम 2022 के अंडर 18 टाइटल हुआ था आयोजित, जिसमें जो खिताब जीत लिया था पुरुषों की, यानी कि मेल कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूँ, इसमें जीत लिया था दोस्तों मध्य प्रदेश ने। ये आपको ध्यान में रखना है, किसने जीत लिया? मध्य प्रदेश ने जीत लिया। किसे हराकर? उड़ीसा में, उड़ीसा को हराकर। और ये प्रतियोगिता बेसिकली उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में भी संपन्न हुई थी, ये आपको ध्यान में रखना दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अब बात करूं दिसंबर 2022 में हाल ही में नेत्रहीन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 का आयोजित हुआ था दोस्तों, इसे किसने जीत लिया blind T twenty world cup का खिताब? तो दोस्तों ये जीत लिया इंडिया ने। ये आपको ध्यान में रखना, ऑप्शन मिसमैच हो गए, यानी कि इंडिया ने ये खिताब जीता किसे हराकर? बांग्लादेश को हराकर, ये आपको ध्यान में रखना है। और कर्नाटक के बेंगलुरु में इसका फाइनल खेला गया था, ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो इंडिया ने बांग्लादेश को हराकर blind T twenty world cup 2022 हासिल किया, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। दिसंबर 2022 में वीवो प्रो कबड्डी लीग 2022 का खिताब किसने जीता? तो दोस्तों वीवो प्रो कबड्डी की मैं बात करूं तो हाल ही में जयपुर पिंक पैंथर ने ये खिताब जीत लिया, किसे हराकर? पुनेरी पलटन को हराकर। और प्रतियोगिता आयोजित हुई थी मुंबई में। तो दोस्तों किसने जीत लिया? जयपुर पिंक पैंथर ने पुनेरी पलटन को हराकर वीवो प्रो कबड्डी लीग 2022 का खिताब अपने नाम किया, ये आपको ध्यान में रखना दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जनवरी 2023 में इंडिया ओपन बैडमिंटन 2023 में महिला एकल व पुरुष एकल का खिताब किसने जीत लिया? जैसे कि मैं बता चुका हूं दोस्तों, तो हाल ही में इंडिया ओपन बैडमिंटन प्रतियोगिता आयोजित हुई थी नई दिल्ली में, इसमें जो महिलाओं का एकल है वो एन सी यंग ने जीत लिया और जो पुरुष एकल है वो कुनलावुट वितिरसान ने, जो कि पुरुष कैटेगरी में जीत लिया। ये जो कुनलावुट वितिरसान है ये थाईलैंड से बिलोंग करते हैं और जो एन सी यंग है ये दोस्तों साउथ कोरिया से बिलोंग करती हैं। इन्होंने महिला व पुरुष में ये पुरुषों में एकल खिताब जीत लिया और महिला एकल का खिताब इन्होंने जीत लिया। और इंडिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट जो कि नई दिल्ली में हाल ही में आयोजित हुई थी उसमें। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अभी मैं बताया जैसे जन, आ, किसने तेईसवीं नेशनल स्केच चैंपियनशिप जो कि टाई कमांडो से रिलेटेड है चैंपियनशिप किसने जीत ली, तो दोस्तों फलक मुमताज जो कि ग्यारह साल की है उन्होंने इसका खिताब जीत लिया। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। ये जम्मू से आयोजित हुई थी ये प्रतियोगिता तेईसवीं नेशनल स्केच चैंपियनशिप और इसका खिताब जीता, यानी कि इसमें जो गोल्ड मेडल जीता वो फलक मुमताज ने जीता। ये आपको ध्यान में रखना दोस्तों। अगले वीडियो के साथ एक बार फिर मैं हाजिर हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।